हेलो दोस्तों, इस वीडियो में बात करेंगे हम ca foundation वाले बच्चों की प्रॉब्लम को लेकर। बहुत से ca foundation के बच्चे हैं जो क्लास ट्वेल्थ का एग्ज़ाम भी देंगे और ca foundation का एग्ज़ाम भी देंगे। उनके सामने एक बहुत ही बड़ी प्रॉब्लम आ चुकी है। क्या प्रॉब्लम है कि सीबीएसई ने अपना कल डेट शीट रिलीज़ किया है, उसमें अकाउंट्स का पेपर है क्लास ट्वेल्थ का तेईस मई को और आपके ca foundation का एग्ज़ाम भी तेईस मई को है। तो बहुत सारे बच्चों को ये डाउट है कि क्या एग्ज़ाम पोस्टपोन्ड होगा, हमको कौन सा एग्ज़ाम पहले देना चाहिए। मैं आपको बताता हूँ, अभी कोई भी announcement नहीं है ये एग्ज़ाम को पोस्टपोन करने को लेकर या डिले करने को लेकर। अगर announcement आती है तो हमारा चैनल आपको बता ही देगा। दूसरी बात, अगर आप क्लास ट्वेल्थ में हो और आप फाउंडेशन का एग्ज़ाम भी दे रहे हो तो पहले आपको क्लास ट्वेल्थ पे फोकस करना चाहिए, फिर ca foundation के एग्ज़ाम को यार फोकस करना चाहिए। अब अगर आप ट्वेल्थ पास कर चुके हो तो आपको मई वाले एग्ज़ाम पर फोकस करना चाहिए ca foundation पर। अच्छा, अगर आप एग्ज़ाम देना ही चाहते हो तो अगर आपको सात बजे से एग्ज़ाम है ना सीबीएसई का, तो पहले आपको सीबीएसई क्लास ट्वेल्थ का एग्ज़ाम देना है और फिर ca foundation का एग्ज़ाम दो बजे है, तो उसके बाद आपको दो बजे वाला एग्ज़ाम देना अगर आप दे सकते हो तो। फिर एक और बात आती है कि ca foundation का एग्ज़ाम पोस्टपोन्ड हुआ था कभी, ऐसी सिचुएशन आई है कभी? हाँ आई है। जुलाई इक्कीस का अगर एग्ज़ाम डेट देखोगे तो ca foundation का और क्लास ट्वेल्थ का एग्ज़ाम दोनों एक साथ ही थे, तो ca foundation का एग्ज़ाम को थोड़ा डिले कर दिया गया था ताकि सीबीएसई का एग्ज़ाम हो सके क्लास ट्वेल्थ के। अभी इसके रिगार्डिंग कोई भी announcement नहीं है, ये जब भी आएगी हमारा चैनल आपको बता ही देगा। अच्छा, आपको क्या करना है, पहले ट्वेल्थ पर फोकस करना है और फिर ca foundation पर फोकस करना है। अगर कोई भी announcement आएगी, अपडेट्स आएगी, हमारा चैनल आपको बता देगा, आप निश्फिक्र रहो। Thank you friends. अगर आप कोई भी डिले की सूचना आती है तो हमारा चैनल आपको बता देगा। Thank you friends, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye.